Hello everybody, welcome to Engineering Pathshala my dear friends, and we are here with another video. आप लोगों के लिए एक बहुत बेहतरीन एक नया वीडियो लेकर के आए हैं। RL Circuit कैसे काम करता है, कोई सोचता भी नहीं है, मतलब कि RL Circuit की वर्किंग को भी हम animation से समझ सकते हैं, इंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड विजुअलाइज कर सकते हैं, इंडक्टर की चार्जिंग डिस्चार्जिंग ये चीजें भी विजुअलाइज कर सकते हैं। लेकिन मेरे भाई कोई नहीं सोचता तो क्या हुआ, हम लोग तो सोचते हैं, हम लोग तो आपको विजुअलाइज कराना चाहते हैं, पूरी electrical engineering आपको विजुअलाइज कराना चाहते हैं और उसी एम के साथ मैं आप लोगों के लिए नए से नए वीडियोस लाता रहता हूं। जो भी कंटेंट मैं डेवलप कर पाता हूं आपके लिए बेस्ट फॉर्म में लेकर के आते हैं, ताकि आप लोग जिन चीजों को आज तक रटते आए हो, वही ब्लैक एंड व्हाइट फिगर्स के साथ, वही बुकिश नॉलेज के साथ तैयार करते आए हो, उसको एक नया डायमेंशन दिया जा सके, उसको एक नया डायरेक्शन दिया जा सके और आप लोग ट्रू engineers बन पाओ। तो आप लोगों को असली इंजीनियर, एक ट्रू इंजीनियर में कन्वर्ट करना है और वही इस चैनल का ऑब्जेक्टिव है। फिर चाहे आप इलेक्ट्रिकल को बिलोंग करते हो, मैकेनिकल को, सिविल को, इलेक्ट्रॉनिक्स को, doesn't matter, doesn't matter at all. आप लोगों को बेस्ट नॉलेज प्रोवाइड करना है and that is, that is the purpose of this channel. तो मेरे भाई ये एक पाठशाला है, लेकिन ये एक न्यू एज पाठशाला है जो आपके ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट्स को न्यू टेक्नोलॉजी के साथ मर्ज करके आपके कॉन्सेप्ट्स को एनहेंस करती है, है ना। तो चलो शुरू करते हैं, क्यों टाइम वेस्ट करना, चलिए सीखते हैं animation से कैसे वर्क करता है हमारा RL Circuit. चलिए अब देखो, सबसे पहले बात करते हैं एक RL Circuit की। तो ये आप देख रहे हो इंडक्टर, ये एक इंडक्टर है जिसमें से ये हमारे चार्जेस फ्लो कर रहे हैं। अब चार्जेस पे अगर ध्यान दो तो ये कांस्टेंट रेट से फ्लो कर रहे हैं, यानी इसका करंट क्या है, कांस्टेंट है। करंट कांस्टेंट होने पे इंडक्टर की वोल्टेज बन जाती है zero and it acts like a short circuit, it acts like a short circuit. तो चार्जेस अपने कांस्टेंट रेट से जब भी फ्लो करेंगे, ध्यान देना वोल्टेज होती है L D I by D T. So if the rate of change of current is zero, यानी current is flowing at a constant rate, then my dear friend, then my dear friend it behaves as a short circuit. अब अगर आप यहां से ओपन कर देते हो तो ये इंडक्टर जो एनर्जी स्टोर करता है ये सप्लाई करनी चालू कर देता है, जो एनर्जी स्टोर्ड है it starts to supply. तो देखो एक चीज हमेशा ध्यान रखना कि इंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होती है and that magnetic field can never change instantly due to magnetic inertia. Inductor की मैग्नेटिक फील्ड कभी भी बेटा अचानक से नहीं बदल सकती ड्यू टू मैग्नेटिक इनर्शिया, तो इंडक्टर का करंट इस वजह से अचानक से नहीं बदल सकता। तो जो भी करंट इंडक्टर ने स्टोर किया है, जो भी एनर्जी उसने स्टोर की है, जब आप ये स्विचेस ओपन करोगे, दिख रहे हैं ग्रे में स्विचेस, जब ये ग्रे स्विचेस ओपन हो जाएँगे स्टिल ये करंट फ्लो करेगा। क्यों फ्लो करेगा? क्योंकि इंडक्टर का करंट जीरो नहीं हो सकता, बट अब ये दूसरे रास्ते से जाने लगा। ठीक है, तो आइए इस दूसरे रास्ते के बारे में और जानते हैं। तो देखो यहाँ से मैंने इंडक्टर को शॉर्ट किया हुआ है, तो ये क्या होगा ना, इंडक्टर की एनर्जी ऐसे करंट की फॉर्म में फ्लो करती रहेगी और ये कांस्टेंट रहेगा। क्यों? क्योंकि कोई डिसिपेटिंग एलिमेंट तो है नहीं मेरे भाई, कोई रेजिस्टेंस नहीं है, किसी भी फॉर्म में आपकी एनर्जी डिसिपेट नहीं हो रही। अगर एनर्जी डिसिपेट नहीं हो रही तो इंडक्टर की एनर्जी, इंडक्टर का करंट कांस्टेंट रहेगा and it will keep on flowing through this short circuit path. बात समझ में आई? पहले जब हमने क्या दिखाया कि अगर करंट इंडक्टर में से एक कांस्टेंट रेट से पास होता है तो इंडक्टर शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करता है, और जब आप स्विच ओपन कर देते हो तो करंट एक ऑल्टरनेट पाथ ढूंढ के, अगर उसमें डिसिपेशन ना हो तो एक कांस्टेंट करंट फ्लो करता रहता है, क्योंकि इंडक्टर की एनर्जी हो जाती है कांस्टेंट। अब देखो आगे हमने क्या किया, इसके अक्रॉस लगा दिया एक रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस लगा देने से देखो धीरे धीरे ये आपका करंट डिक्रीज होने लगा and finally current become zero. ऐसा क्यों हुआ? कोई बता सकता है मुझे ऐसा क्यों हुआ? अगर आपको पता है ऐसा क्यों हुआ तो बिना वेट करते हुए चैट या कमेंट बॉक्स में लिख दो मेरे भाई ये फिनोमिना क्यों दिखा। मैं भी आपको बताने वाला हूँ, लेकिन आप लोग भी लिख दो ये फिनोमिना क्यों दिख रहा है, तो मैं बताता हूँ क्या होता है। जब इंडक्टर का, इंडक्टर का करंट और चार्जेस ये जिगजैग यानी रेजिस्टेंस से पास होते हैं तो हीट प्रोड्यूस होती है। अब इंडक्टर के अंदर एनर्जी स्टोर्ड थी बेटा मैग्नेटिक फील्ड की फॉर्म में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी की फॉर्म में। जब वो रेजिस्टेंस से हीट में कन्वर्ट हुई तो इंडक्टर की एनर्जी तो बेटा फाइनाइट थी। अगर इंडक्टर की एनर्जी फाइनाइट थी और वो धीरे धीरे डिसिपेट हो रही है, हीट में कन्वर्ट हो रही है, तो फाइनली वो जीरो हो जाएगी, फाइनली वो एंड हो जाएगी। और यही यहाँ पे हुआ भी है, यही हुआ है। अब देखो अगर ये एक इंडक्टर है जो कि रेजिस्टेंस के अक्रॉस कनेक्टेड है, रेजिस्टेंस बड़ा कर दें तो देखो तेजी से करंट जीरो हो गया। दोबारा विजुअलाइज करना, अगर मैं एक बड़ा रेजिस्टेंस ले लूँ, छोटे की जगह एक बड़ा रेजिस्टेंस लूँ, देखो तो ये करंट बहुत तेजी से गिरेगा, दिख रहा है, एकदम तेजी से गिर गया। यानी rate of dissipation of energy is directly proportional to R, या time of dissipation is inversely proportional to R. जितनी टाइम में एनर्जी डिसिपेट होगी वो आर के इनवर्स में आएगा, ये बात यहां से पक्की हो जाती है। बात क्लियर है? ये बात यहां से आपकी पक्की हो जाती है। और यही फंडा है बेटा, अगर आप समझ गए होगे मैं किस तरफ जाने की कोशिश कर रहा हूं। कितने लोग समझ पाए मैं अगला पॉइंट क्या बोलने वाला हूं? अगर आपने इंडक्टर पढ़ा है, RL Circuit पढ़ा है, तो आप लोग समझ चुके होंगे अभी कि मैं अगला पॉइंट क्या लाने वाला था। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं बात करने वाला था टाइम कांस्टेंट की, कि टाइम कांस्टेंट क्या होता है, एल बाय आर। तो जैसे ही रेजिस्टेंस हाई हुआ, टाइम कांस्टेंट गिर गया और इंडक्टर तेजी से डिस्चार्ज हो गया या कम टाइम में डिस्चार्ज हो गया। अब देखो इसी टाइप से अगर ये रेजिस्टेंस छोटा कर दें या इंडक्टर बड़ा कर दें, कुछ भी कर लो, इंडक्टर जैसे बड़ा करोगे तो देखो बहुत धीरे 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 ये करंट आपका जीरो हो रहा है, ठीक है, बहुत धीरे धीरे आपका करंट जीरो जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, एनर्जी डिसिपेशन का रेट इंडक्टेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, या एनर्जी डिसिपेशन का टाइम इंडक्टर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। बड़ा इंडक्टर है तो ज्यादा टाइम लगता है, छोटा इंडक्टर है तो कम टाइम लगता है। और फिर से वहीं आ गए मेरे भाई घूम फिर करके टाइम कांस्टेंट पे, कि टाइम कांस्टेंट होता है एल बाय आर, तो इंडक्टर बड़ा होगा तो डिसिपेशन धीरे होगा, रेजिस्टेंस बड़ा होगा तो डिसिपेशन तेज होगा। तो यहां इंडक्टेंस बढ़ाया तो dissipation becomes very very slow. अब देखो आगे एक सर्किट समझते हैं जिसमें इंडक्टर की चार्जिंग डिस्चार्जिंग देखेंगे। देखो ये हमने बैटरी लगा रखी है along with a resistance with a inductance, ठीक है। अब ये स्विच जैसे ही देखो मैंने क्लोज किया, ये स्विच मैंने क्लोज किया, एकदम से इंडक्टर की वोल्टेज बढ़ गई। ध्यान देना, इंडक्टर की वोल्टेज इंस्टेंटली बदल सकती है, करंट नहीं। अब धीरे धीरे करंट बढ़ने लगा और इंडक्टर की वोल्टेज गिरने लगी। L D I by D T के हिसाब से स्टेडी स्टेट में करंट मैक्सिमम आएगा, लेकिन वोल्टेज आएगी जीरो, वोल्टेज आएगी जीरो। तो जब इंडक्टर फुल चार्ज हो चुका है, ध्यान देना, इंडक्टर फुल चार्ज हो चुका है, कितने करंट तक जाएगा कोई बताएगा? जल्दी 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 बता दो चैट के अंदर, कमेंट के अंदर कितना करंट होगा स्टेडी स्टेट में। मेरे भाई यहां नेटवर्क का कॉन्सेप्ट आ चुका है, ये नेटवर्क का कॉन्सेप्ट आ चुका है जो ट्रांजिएंट के अंदर पढ़ते हो। जल्दी से बताओ इंडक्टर का स्टेडी स्टेट करंट कितना होगा। जी हां बिल्कुल, E by R, E by R. अब आपने रेजिस्टेंस से डिस्कनेक्ट करके डिस्चार्जिंग पाथ में डाल दिया। अब आप ये ध्यान देना, पहले देखो आपने क्या किया, दोबारा से देखते हैं एक बार, दोबारा से देखते हैं। देखो ये वाला स्विच जब मैं ऑन करता हूं, ये वाला स्विच जब मैं ऑन करता हूं, अचानक से इंडक्टर की वोल्टेज हाई हो जाती है, क्योंकि इंडक्टर के अक्रॉस पूरी पूरी बेटा सप्लाई वोल्टेज आ जाएगी। अब धीरे धीरे करंट बढ़ेगा, ये देखो ये एरोज का साइज बढ़ रहा है, माने करंट बढ़ रहा है, और इंडक्टर की वोल्टेज गिरने लगेगी, क्योंकि वोल्टेज ज्यादा किसके अक्रॉस आ जाएगी, रेजिस्टेंस के अक्रॉस, तो इंडक्टर की वोल्टेज गिरने लगेगी और स्टेडी स्टेट में वोल्टेज हो जाएगी, करंट हो जाएगा V by are और इंडक्टर की वोल्टेज हो जाएगी जीरो। अब हम क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं, ये वाले स्विचेस को ओपन करके दूसरे क्लोज कर देते हैं। अब देखो जब ये स्विचेस को ओपन किया, और अगले वाले क्लोज किए, लेकिन ये प्रोसेस साइमल्टेनियस करना पड़ेगा क्योंकि इंडक्टर के करंट को एक सेकंड के लिए भी जीरो नहीं कर सकते, एक सेकंड के लिए भी जीरो नहीं कर सकते। तो देखो ये स्विच ओपन किए, ये वाले स्विच हमने कर दिए क्लोज। अब अचानक से रेजिस्टेंस की वोल्टेज बढ़ गई क्योंकि इंडक्टर उसके अक्रॉस कनेक्ट हो गया है। अब ये जैसे जैसे करंट फ्लो करेगा एनर्जी डिसिपेट होगी, तो ये करंट कम होता जाएगा, वोल्टेज गिरती जाएगी क्योंकि वोल्टेज आईआर है। अगर हीट डिसिपेशन से करंट कम होगा तो ये वोल्टेज भी मेरे भाई कम होने लगेगी and this resistance will start to come down. तो ये रेजिस्टेंस हाई क्यों हुआ, ये वोल्टेज हाई क्यों हुई? क्योंकि मान लो इसमें करंट था 10 एम्पियर, 10 इंटू आर बन जाएगी वोल्टेज, 10 इंटू आर क्या बन जाएगी? वोल्टेज। बात समझ में आ रही है? 10 इंटू आर वोल्टेज बन जाएगी तो एकदम से वोल्टेज राइज हो जाती है। लेकिन अब हीट डिसिपेशन में जब करंट कम होता है तो वोल्टेज भी ग्रेजुअली कम होना स्टार्ट हो जाती है। दोबारा देखना, ये आई करंट है, जैसे ही इस रास्ते से गया तो I R amount से वोल्टेज बढ़ गई। अब ये धीरे धीरे इंडक्टर जब डिस्चार्ज होगा, करंट डिसिपेट होगा, तो ये रेजिस्टेंस नीचे आने लगेगा, वोल्टेज गिरने लगेगी। ठीक है, अब एक और तरीके से समझ सकते हैं। देखो बैटरी एक पंप का काम करती है जो चार्जेस को पंप करती है। स्विच क्लोज किया, देखो धीरे धीरे इंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक फील्ड बनने लगी। जब मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम हो गई यानी इंडक्टर सैचुरेट हो गया, तो इंडक्टर का वोल्टेज जीरो हो गया, ये बल्ब हो गया बंद, ये बल्ब हो गया बंद। दोबारे से एक बार मैं आपको विजुअलाइज कराता हूं बेटा, दोबारे से देखो। सबसे पहले ये स्विच हम लोग क्लोज करेंगे, ये स्विच क्लोज करूंगा, देखो क्या हुआ, बल्ब भी जल रहा है, इंडक्टर चार्ज हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम हो गई। अब आप जब जब स्विच ओपन करोगे तो इंडक्टर डिस्चार्ज होगा बल्ब से और बल्ब फिर लाइट अप होगा। देखो पहले इंडक्टर का करंट भी जा रहा है और बल्ब का भी, इंडक्टर चार्ज हो गया, बल्ब ऑफ हो गया। अब ये स्विच जब आप ओपन करोगे, ये स्विच जब आप ओपन करोगे तो ये इंडक्टर डिस्चार्ज होगा ये बल्ब से और बल्ब वापस से ग्लो हो गया और धीरे धीरे इसकी मैग्नेटिक फील्ड कोलैप्स कर जाएगी, धीरे धीरे इसकी मैग्नेटिक फील्ड आपकी कोलैप्स कर जाएगी, इंडक्टर पूरी तरीके से डिस्चार्ज हो जाएगा। ठीक है, इंडक्टर पूरी तरीके से डिस्चार्ज हो जाएगा। और जब जब इंडक्टर चार्ज होगा तो उसके अंदर एक बैक ईएमएफ बनेगा, एक इंड्यूस्ड ईएमएफ बनेगा, जो मैं यहां पे आपको दिखा रहा हूं, अपोजिंग फोर्स, अपोजिंग फोर्स, क्योंकि आपको पता है लेंज लॉ क्या कहता है, induced EMF opposes the cause of induction. तो इसके अंदर जो भी ईएमएफ इंड्यूस होगा वो वोल्टेज को अपोज करने वाला है मेरे भाई, वो वोल्टेज को अपोज करने वाला है। ठीक है, अब ये वाला पार्ट आप देखो, ये वाला पार्ट आप देखो कि यहां पे भी हमने सेम तरह का सेटअप किया है, बैटरी है, एक इंडक्टर है और एक बल्ब है। अब जब आपने स्विच ऑन किया, ये चार्जेस आना शुरू हुए इंडक्टर के अंदर। अभी मान लो बल्ब डिस्कनेक्टेड है, ये चार्ज जब आ रहे हैं तो देखो मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, ये मैग्नेटिक फील्ड ऐसे बन रही है। ठीक है, इंडक्टर के अंदर आएंगे ना तो इंडक्टर भी मैग्नेटिक फील्ड बनानी स्टार्ट कर देगा। ध्यान से देखना, अब धीरे धीरे इंडक्टर के अंदर ये दिखने लगी ब्लू वाली मैग्नेटिक फील्ड, देखो इस टाइप से इंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड फॉर्म करता है और ये मैग्नेटिक फील्ड अचानक से नहीं बदल सकती, इसीलिए कहते हैं इंडक्टर का करंट सडनली चेंज नहीं होगा। अगर आप ये ओपन कर दोगे तो आपके चार्जेस का फ्लो रुक जाएगा, लेकिन ऐसे सडनली जीरो नहीं कर सकते। तो एक्चुअल में देखो क्या होता है, अगर बल्ब भी कनेक्टेड है, अगर बल्ब भी कनेक्टेड है तो क्या होगा, जैसे ही आप ये स्विच ऑन करोगे, जैसे ही ये स्विच ऑन करोगे, चार्जेस दो हिस्सों में डिवाइड होंगे। देखो आ गए चार्जेस, कुछ चार्ज इंडक्टर में जाएंगे, कुछ बल्ब में जाएंगे, जिससे बल्ब ग्लो करेगा। ये चार्ज आ रहे हैं, ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो गए। अब देखो आपका बल्ब भी ग्लो करेगा और इंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड भी बनेगी, ठीक है। लेकिन क्या होगा मेरे भाई, धीरे धीरे जब इंडक्टर सैचुरेट करेगा, इंडक्टर की वोल्टेज हो जाएगी जीरो, इंडक्टर ना के बराबर रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेगा, जिससे बल्ब हो जाएगा शॉर्ट सर्किट और इवेंचुअली आपका बल्ब हो जाता है ऑफ, बल्ब हो जाता है ऑफ। तो देखो ये इंडक्टर ने मैग्नेटिक फील्ड बना दी, जैसे ही ये मैग्नेटिक फील्ड मैक्सिमम हो जाएगी, चार्जेस जाना बंद कर देंगे रेजिस्टेंस में या बल्ब में, और आपका बल्ब ग्रेजुअली हो जाएगा ऑफ। अभी तो दोनों जगह जा रहे हैं चार्जेस, बट ग्रेजुअली बल्ब में जाना बंद कर देते हैं जब ये इंडक्टर कर जाता है हमारा सैचुरेट। जब ये इंडक्टर क्या कर जाता है, सैचुरेट। बात समझ में आ गई? यानी इंडक्टर जब फुली चार्ज हो जाता है तो inductor offers a path of zero resistance and gradually gradually the charges will not go into the bulb and the entire current will flow through the inductor. अभी तो दोनों जल रहे हैं, लेकिन फुल चार्ज होने के बाद देखो यहां से चार्जेस जाना बंद हो गए, सारे चार्ज सिर्फ किस में जा रहे हैं, इंडक्टर में, ठीक है। तो ये एक पैरेलल RL Circuit हो गया आपका। तो मैंने आपको सीरीज RL Circuit भी दिखा दिया चार्जिंग में, और डिस्चार्जिंग में मैंने आपको पैरेलल RL Circuit भी शो कर दिया। बात क्लियर है सब लोगों को? अब अगर ये स्विच ओपन करोगे तो ये बल्ब के थ्रू डिस्चार्ज होगा। ये जो इंडक्टर है ना, देखो अब ये बल्ब के थ्रू डिस्चार्ज होगा, फिर से बल्ब जलेगा, फिर से देखो बल्ब जल गया और ये इंडक्टर बल्ब के थ्रू आपका डिस्चार्ज कर जाएगा। तो चार्ज करेगा तो बल्ब और इंडक्टर दोनों में करंट जा रहा है, इंडक्टर फुल चार्ज हो गया तो बल्ब का करंट जीरो हो गया और डिस्चार्जिंग में वापस से इंडक्टर ने बल्ब को करंट दे दिया। तो ये होता है RL Circuit का वर्किंग, कैसे इंडक्टर काम करता है, L D I by D T का कॉन्सेप्ट, टाउ का कॉन्सेप्ट। आई होप आपको ये सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हुए हों, ठीक है। और देखो मैं Unacademy के प्लेटफॉर्म पे भी बहुत सारी फ्री स्पेशल क्लासेस लेता हूं, और अगर आपका इंटरेस्ट है मुझसे और टॉपिक सीखने में तो ये वाला यूआरएल कॉपी कर लेना, Unacademy लर्निंग ऐप डाल लेना, क्योंकि मेरे जैसे बहुत सारे टॉप एजुकेटर वहां पे फ्री क्लासेस, फ्री क्विजेज और फ्री टेस्ट सीरीज कराते हैं, तो आपको काफी ज्यादा मदद हो सकती है ये यूआरएल पे जाना। मैंने जितनी चीजें अब तक पढ़ाई हैं वो सारी आपको यहाँ पे एक जगह पे मिल जाएंगी।
ठीक है। और प्लस पे अगर आते हो तो प्लस पे आपको काफी सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि daily practice paper, weekly quiz, test series, practice question, previous year question, question bank, ये सारी चीजें आपको मिलती हैं विद एक्सक्लूसिव डाउट सॉल्विंग। आपके सारे डाउट्स भी क्लियर किए जाते हैं। तो प्लस एक रेवोल्यूशनरी प्लेटफॉर्म है जिसने कि आपकी प्रिपरेशन को, आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे gate, ESE, UPSC, SSC, bank, हर प्रिपरेशन को आपके लिए बहुत इजी कर दिया है प्लस प्लेटफॉर्म ने। और iconic is a super set of plus, वहां study material, personal coach, interview guidance, बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स मिलते हैं प्लस के मुकाबले, ठीक है। तो अगर आप अपनी तैयारी को एक विनिंग थ्रस्ट देना चाहते हो, एक बूस्ट देना चाहते हो, तो Unacademy प्लस प्लेटफॉर्म से ज्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है। और आपको करना कुछ नहीं, Unacademy ऐप पे जाके अपना गोल चूज करना है जिस गोल की आप तैयारी करना चाहते हो, और उस गोल में गेट Subscription करके you can purchase any subscription. और देखो ये मेरा Telegram Channel है, इस Telegram Channel पे आप डायरेक्टली मुझसे कनेक्ट हो सकते हो, पर्सनली कनेक्ट हो सकते हो। और ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, ऐप डाउनलोड करके मुझे फॉलो जरूर कर लेना, ताकि जब जब मैं लाइव आऊं आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाए और आप लोग मेरी लाइव क्लासेस का मजा ले पाओ, मेरी लाइव क्लासेस से आप लोग सीख पाओ, क्योंकि काफी कुछ है सीखने के लिए इलेक्ट्रिकल में, बहुत बड़ा फील्ड है और बहुत ज्यादा एंजॉय करोगे, फन करोगे अगर Unacademy पे लाइव आ जाते हो, क्योंकि कुछ फीचर्स ऐसे हैं Unacademy पे जो कि यूट्यूब पे पॉसिबल नहीं है, like live polling, doubt solving, ये सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे, जस्ट मुझे फॉलो कर लेना, ठीक है। और ये हमारे अदर चैनल्स हैं, इनको जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जंक्शन पे शॉर्ट वीडियोस मिलेंगे आपको इलेक्ट्रिकल के, क्रिएट्रिक्स पे इलेक्ट्रिकल ECIN का कंप्लीट सिलेबस मिलेगा, एसएससी जेई और जीएस टर्मिनल, ये हमारे दो ऐसे चैनल हैं जो आपको कंप्लीट जेई और एई एग्जाम की तैयारी कराएंगे। और अगर आप किसी और फील्ड को बिलोंग करते हो इलेक्ट्रिकल ईसी के अलावा, तो भी हमारे पास चैनल है mechanical, civil, computer science, everything is there. तो अपना एक एक बार ये चैनल विजिट कर लो और जो चैनल पसंद आता है, रेलिवेंट लगता है, बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना। So thank you everybody, bye bye. जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ और इसी तरीके से एंजॉय करेंगे और कुछ कॉन्सेप्ट सीखेंगे। Happy learning, thank you.